नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छपी होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन कौन सी सूचना है। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए है जो विद्यार्थी टीजीटी और पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं। वे सभी अभ्यर्थी सरस्वती प्रकाशन प्राइवेट लिमिटेड की ये महत्वपूर्ण पुस्तकें टीजीटी और पीजीटी की इन्हें ले सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, ये कला की पुस्तक है जिसमें चार हज़ार से ज़्यादा प्रश्नोत्तर हैं, बीस मॉडल पेपर हैं और चैप्टर वाइज हल प्रश्न पत्र भी इस पुस्तक में आपको मिल जाएंगे। प्रयागराज, वाराणसी, कानपुर, झांसी, आगरा सभी कापी किताबों की दुकानों में आपको सरस्वती प्रकाशन की ये पुस्तकें मिल जाएंगी। और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सरस्वती प्रकाशन की और भी बहुत सारी महत्वपूर्ण पुस्तकें आती हैं, चाहे वो रेलवे ग्रुप डी हो, पी डी पी जी टी हो, टीजीटी हिंदी हो, ये सभी पुस्तकें जो है आपको सभी कापी किताबों की दुकानों में मिल जाएंगी। चलिए शुरू करते हैं आज की सूचनाओं को। सबसे पहले बात होगी यूपी ट्रिपल एस सी की। यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी आवेदन की आज लास्ट डेट है, आज है सत्ताईस तारीख और विद्यार्थियों ने अभी तक आवेदन नहीं किया है या आवेदन नहीं कर पाए हैं, इसलिए विद्यार्थी मांग कर रहे हैं कि पीईटी की जो लास्ट डेट है उसको बढ़ा दिया जाए। ये देखिए लिखा है पीईटी की आवेदन तिथि बढ़ाने की मांग की गई है। सीएमपी डिग्री कॉलेज के पूर्व छात्र परिषद अध्यक्ष करण सिंह परिहार और छात्र नेता अमनदीप सचान ने उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को पत्र भेज करके पीईटी के लिए आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ाने की मांग की है। वहीं पर इसके ऊपर बीएड तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा आज से शुरू होंगी, इसके बारे में जानकारी दी गई है। वैसे पीईटी की आज लास्ट डेट है, सभी विद्यार्थी आज भी आवेदन कर सकते हैं, लेकिन कुछ विद्यार्थियों को समस्याएं हो रही हैं कि वेबसाइट चल नहीं रही है अच्छे से। और यहाँ पर लिखा है कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के बारे में कि असिस्टेंट प्रोफेसर के एक सौ तैंतीस चयनितों को उनतीस को आवंटित हो जाएंगे कॉलेज। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ने असिस्टेंट प्रोफेसर अंग्रेजी का अंतिम चयन परिणाम उच्च शिक्षा निदेशालय को भेज दिया है। निदेशालय ने चयनित अभ्यर्थियों की काउंसलिंग की तिथि भी निर्धारित कर दी है। अभ्यर्थियों को उनतीस जुलाई को कॉलेज आवंटित कर दिए जाएंगे। वहीं पर टीजीटी और पीजीटी को लेकर के भी सूचना दी गई है और बयान छपा अधिकारियों का, अमेठी के डीआईओएस उदय प्रकाश मिश्र का और चयन बोर्ड की तरफ से भी कल विज्ञप्ति जारी की, की गई थी। यहाँ पर आपको बता दें कि कल के समाचार पत्र में अमेठी वाले में लिखा हुआ था कि अगस्त में परीक्षा होगी। इसके बारे में मैंने कल आप लोगों को जानकारी दी थी और उसके बाद में फिर चयन बोर्ड से बातचीत हुई थी। चयन बोर्ड ने शाम को नोटिस जारी की थी और जो अमेठी गौरीगंज की जो बात हो रही है तो वहाँ के अधिकारियों ने भी बयान दिया है। लिखा है अमेठी के डीआईओएस उदय प्रकाश मिश्र ने बताया कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से अभी तक टीजीटी व पीजीटी परीक्षा की कोई तिथि निर्धारित नहीं की गई है। तिथि की तो बात कल भी नहीं की गई थी, केवल ये कहा कि उसमें समाचार पत्र में ये लिखा हुआ था कि अगस्त में तैयारियां की जा रही हैं और दो पालियों में परीक्षा होगी कि और कौन-कौन से जो विद्यालय हैं वो परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे। लिखा है अभी तक TGT PGT परीक्षा की कोई तिथि निर्धारित नहीं की गई है। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा टीजीटी व पीजीटी की परीक्षा की तिथि निर्धारित किए जाने के बाद चयन बोर्ड स्वयं इसकी घोषणा करेगा। इस बीच प्रयागराज में माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सचिव ने भी स्पष्ट किया है कि अगस्त में परीक्षा की बात भ्रामक है और उनका कहना है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के संबंध में कोई भी जानकारी बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट से ही ली जा सकती है। लेकिन ये मान करके चलिए कि चयन बोर्ड की जो है वो तैयारियां चल रही हैं जल्द एग्जाम को लेकर के। और जिस उदय प्रकाश मिश्रा जिनका अभी बयान छपा था, उन्होंने ये देखिए यहाँ पर लिखा है कि ये कल बताया था कि डीआईएस उदय प्रकाश मिश्रा ने बताया कि डीबीटी और टीजीटी और पीजीटी परीक्षा सकुशल संपन्न हो सके, इसके लिए एडीएम अजीत प्रताप सिंह प्रशासनिक निगरानी करेंगे और ये सब बातें कल इन्होंने ऐसी कही थी। तो फिलहाल उन्होंने कल खंडन कर दिया है। एक बात और बता दूं कि अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक ना किया हो तो लाइक अवश्य कर दें। बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया है, तो आप लोग सब्सक्राइब भी कर लें और जिन छात्रों ने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दिया करें। यहाँ पर देखिए लिखा है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में, बदले कटाफ से चयनित शिक्षकों को नियुक्ति की उम्मीद, बात हो रही है अड़सठ सौ शिक्षकों की। ओबीसी एससी जो आरक्षित वर्ग के विद्यार्थी उनकी यहाँ पर बात हो रही है। लिखा भटक रहे उनहत्तर हज़ार भर्ती में चयनित अड़सठ सौ शिक्षक जनप्रतिनिधियों से न्याय दिलाने की कर चुके मांग। जो भी मंत्री जो भी अधिकारी आता है प्रयागराज उसको विद्यार्थी ज्ञापन देते हैं। विद्यार्थियों का ये कहना है कि जब पहले कट ऑफ जारी हुआ तब ये बताया गया था कि जनरल का जो कट ऑफ है वो सड़सठ दशमलव वन वन है, ओबीसी वर्ग का जो कट ऑफ है वो सड़सठ दशमलव तिहत्तर है, छाछठ दशमलव सेवन थ्री है और एससी वर्ग में इकसठ दशमलव जीरो पाँच कट ऑफ ये पहले बताया गया था। तो ये कहना था कि जो ओबीसी के जो छात्र हैं और जो जनरल के छात्र हैं इसके बीच में क्या अंतर है, इस कट ऑफ के बीच में कितने लोग चयनित हैं, सरकार ये बता नहीं पाई। और बाद में एक सूची जारी की गई कि हाँ कुछ गड़बड़ियाँ हुई हैं अड़सठ सौ शिक्षकों की, लेकिन ये नियुक्ति नहीं हो पाई। और बाद में एक कट ऑफ जब जब कुछ शिक्षकों ने अपनी एनओसी मांगी तो एक और कट ऑफ जारी किया गया उनहत्तर दशमलव जीरो सात ओबीसी का पैंसठ दशमलव पाँच तीन एससी का ये। तो विद्यार्थियों का ये कहना है कि जो बाद में कट ऑफ है वो उनसठ दशमलव जीरो सात है, पहले बताया गया था सड़सठ दशमलव ग्यारह, यानी कि ये जो गिरावट हुई है तो इसका मतलब है कि ये जो अड़सठ सौ सूची जारी की गई थी ये इन अध्यापकों की है और हो सकता है कि अब इन अध्यापकों की नियुक्ति हो जाए, लेकिन अभी कुछ भी कह पाना बहुत मुश्किल है। मामला कोर्ट में चल रहा है। विद्यार्थियों को डर है कहीं वही हाल ना हो जो बहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में हुआ था, बहुत सारे पद रिक्त हो गए थे, उनकी आज तक भर्ती नहीं हुई।
बारह हज़ार के विद्यार्थी आज भी धक्के खा रहे हैं लखनऊ में और अब ये आ गए अड़सठ सौ। अब बात कर लेते हैं अगली सूचना SSC की है। सीजीएल 2021 टीयर टू परीक्षा आठ व दस तारीख को होगी। मध्य क्षेत्र में उत्तर प्रदेश और बिहार के चौदह जिलों में बनाए गए हैं 106 केंद्र। वहीं पर सिलेक्शन पोस्ट 2022 फ़ेज़ 10 परीक्षा एक से लेकर के 5 अगस्त के बीच में होगी। ऑनलाइन मोड में दो पालियों परीक्षा ये आयोजित की जाएँगी। SSC एमटीएस के बारे में भी जानकारी दी जा रही है और लिखा है कि कर्मचारी चयन आयोग की एमटीएस 2021 की 5 जून से 26 जुलाई तक चली टीयर वन परीक्षा आधे से अधिक अभ्यर्थियों ने छोड़ दी है। इस ऑनलाइन परीक्षा के लिए कुल तेरह लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ पैंतालीस अभ्यर्थी पंजीकृत थे और कुछ दिन पहले SSC ने एक नोटिस भी जारी की थी और ये कहा था कि इस भर्ती में एमटीएस की लगभग सात हज़ार विद्यार्थी चयनित किए जाएँगे। कोर्ट ने स्पष्ट कर दिया कि अगर आप लोग ऑनलाइन कोई फॉर्म भरते हैं किसी vacancy का, उसमें कोई गलती हो जाती है तो आपको कोई भी राहत नहीं दी जाएगी और ये मानवीय भूल नहीं माना जाएगा। लिखा है उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती मामले में हाईकोर्ट ने खारिज की याचिकाएँ। दो गलतियाँ कभी माफ़ नहीं की जाती हैं। सभी विद्यार्थी ध्यान दें, एक तो अगर आपने ऑनलाइन फार्म में कुछ चीज़ गलत भर दिया है तो वो कभी संशोधित नहीं हो सकती है। दूसरा, अगर आपने परीक्षा देते समय ओएमआर भरते समय जो फिल करने वाले जो पॉइंट होते हैं उनमें अगर कोई गलती किया तो कभी भी कोई भी बदलाव ओएमआर में भी छेड़छाड़ नहीं की जाती है। इसीलिए कहा जाता है कि उसमें करें, कोई ब्लेड कटिंग का इस्तेमाल मत करें, किसी भी चीज़ का इस्तेमाल मत करें, क्योंकि जो आपने पहली बार में किया तो वही चीज़ें मान ली जाती हैं। इसलिए ओएमआर में भी कोई गलती ना करें, सभी पृष्टि प्रविष्टियों को अच्छी तरीके से भरें और इसी तरीके से ऑनलाइन जो आवेदन होता है उसको भी भली भांति भरना चाहिए। अक्सर ये मामले कोर्ट जाते हैं और अक्सर कोर्ट से ये सब जो मामले हैं वो खारिज कर दिए जाते हैं। मुझे याद नहीं आ रहा कि कभी इस तरीके के मामलों में विद्यार्थियों को कोई राहत दी गई हो। यहाँ पर लिखा है, याचियों का कहना है कि ऑनलाइन आवेदन भरने में मानवीय भूल हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने मानवीय भूल सुधार का मौका देने का आदेश दिया है और सरकार की तरफ से विज्ञापन शर्तों व पद की गरिमा का हवाला दिया गया और कहा गया कि आवेदन भरने में व्यापक गलती को मानवीय भूल नहीं कह सकते। कोर्ट ने हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में बीकॉम तृतीय वर्ष का जो परिणाम है वो घोषित कर दिया गया। अंतिम सूचना एलटी ग्रेड की है। एलटी ग्रेड का जो अधियाचन है वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पहुँच रहा है। अधियाचन के बाद में भर्ती की जो प्रक्रिया है वो होने वाली है। लोक सेवा आयोग खुद कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से जो समकक्ष विवाद है वो समाप्त हो जाए और हो सकता है कि एलटी ग्रेड का लगभग पाँच हज़ार से साढ़े पाँच हज़ार पदों का अधियाचन आसपास इसका जो विज्ञापन है वो जारी हो सकता है अगले ही महीने। वहीं पर जीआईसी के अध्यापकों ने शिक्षकों को सरप्लस बताने के खिलाफ कोर्ट जाने की तैयारी कर ली है। सरप्लस बता करके राजकीय माध्यमिक विद्यालयों के शिक्षकों को हटाने की तैयारी का शिक्षकों ने विरोध किया और कहा है, राजकीय माध्यमिक विद्यालयों में प्राथमिक व उच्च प्राथमिक विद्यालयों की तरह छात्र संख्या के आधार पर शिक्षकों की तैनाती नहीं होती है, बल्कि प्रत्येक विषय के अलग अलग शिक्षक होते हैं। ये शिक्षक विषय विशेषज्ञ के रूप में पढ़ाते हैं। यदि शिक्षकों को सरप्लस बताया गया तो वह अदालत का दरवाज़ा खटखटाएंगे।
हाँ, तो ये बात सही भी है, अगर किसी क्लास में चाहे चार विद्यार्थी हों चाहे चालीस विद्यार्थी हों, अध्यापक एक ही पढ़ाएगा। ऐसा नहीं कि किसी विषय के अगर चार ही विद्यार्थी हैं तो वो उस अध्यापक को वहाँ से हटा दिया जाएगा, उसको तो उनको तो पढ़ाना ही होगा। अध्यापकों का कहना है कि राजकीय माध्यमिक विद्यालयों में छात्र संख्या के अनुपात में शिक्षकों की तैनाती करने के माध्यमिक शिक्षा निदेशक के प्रस्ताव को पिछले दिनों शासन ने मंजूरी दे दी। इस आधार पर शिक्षकों का चिन्हांकन जल्द शुरू करके सरप्लस बता करके उन विद्यालयों में स्थानांतरित किया जाएगा जहां कमी है। इसमें विद्यालयों में आवंटित विषयों के सापेक्ष छात्रों के अनुपात में जरूरी शिक्षक संख्या तय की जाएगी। तो अगर यहाँ किसी भी विद्यालय से अगर कोई अध्यापक चला गया तो उस विषय का अध्यापक ही हट जाएगा। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।